नमस्कार वास्तु शास्त्र सीखिए श्रिंखला की दूसरी कड़ी में आप सभी का स्वागत है वास्तु शास्त्र को ज़्यादा तर लोग जिस चीज़ से आइडेंटिफाई करते हैं वो है दिशाएं तो आज हमारा जो टॉपिक है वो है दिशाओं के बारे में जिस तरह से जोतिश में दशाएं हैं दशाएं यानि टाइम पिरियड इस तरह से वास्तु में जो मुख्य है वो है दिशाएं तो जोतिश में जो थोड़ा वो जोतिश जानते हैं आप तो विंशोत्री दशा, अश्टोत्री दशा, इस तरह इवन लाल किताब में 36 साला पीरियड तो वास्तु में है मुख़्े दिशाएं तो दिशाओं को जानने के लिए किसी भी जगह में पूर किदर है, पश्चिम किदर है, उत्तर किदर है, दक्षिन किदर है ये जानने के लिए सबसे ज्यादा जो जरूरी है वो है उसके बीच में खड़े होना जो भी आपका प्लॉट है, जो भी आपका मकान है, कोई रूम है, या कोई फरनीचर है उसकी आप दिशाएं जानना चाहते हो तो उसके बिलकुल लगबग बीच में खड़े होना है आपने जिस तरह से जोतिश में जियोसेंट्रिक सिस्टम है जोतिश में क्या होता है भू केंद्रिय सिधानत है हम अपने आपको पूरे ब्रमान का केंदर मान कर चलते हैं, धर्ती को केंदर मान कर चलते हैं, और ये एजियूम करते हैं कि सूरह, चंदरमा और बाकी सब इगर धर्ती के गिर्द घूम रहे हैं, तो इसी तरह वास्तु में भी आपने अपने आपको सेंटर मान के चलना है, अ आपने जो भी plot है जो भी constructed area है कोई room है जिसका भी आपने वास्तू करना है मतलब दिशाएं जाननी है उसके लगबग लगबग बीच में खड़े होना है पहली बात दूसरी बात क्या है सुबह सुबह सुरह उदे के वक्त सुरह जिस तरफ है उस तरफ फेस करना है लेकिन आप क्या करें 21 मार्च यद 23 सितंबर के लगबग तो 21 मार्च और उसके आसपास के 2-3 दिन और इसी तरह 23 सितंबर और उसके आसपास के 2-3 दिन आगे के 2-3 दिन पीछे के 2-3 दिन ओके इन दिनों में लगबग लगबग दिन और रात बराबर होते हैं तो आपने जिदर 13 सितंबर को और अपने हाथों को ऐसे एक्स्टेंड कर लेना है ओके तो जिदर सूरे उदय हो रहा है उदर हो गया पूर्व इंगलिश में है ना sun rises in the east and sets in the west बच्पन में पढ़ाया जाता है बच्चों को तो सूरे पूर्व में उदय हो रहा है चार मुख्य दिशाएं सूरे की तरफ फेस करेंगे उदर पूर्व सुबह उगते हुए सूरे की तरफ फेस करना है तो उदर पूर्व हो गया आपकी पीठ की तरफ पस्चिम हो जाएगा दाए हाथ में दक्षिन बाई तरफ उत्तर तो ये हो गई चार मुख्य दिशाएं फोर में डारेक्शन्स और कार्डिनल डारेक्शन्स कहा दे इनको फिर आए कोणिय दिशाएं है चार कोणिय दिशाएं है वास्तु शास्तर में उत्तर और पूर्व के बीच में उत्तर पूर्व उत्तर और पूर्व के बीच में कितना एंगल है 90 डिग्री तो इसका आधा कर देना है 45 डिग्री तो नौर्थ एंड इस्ट के बीच में क्या हुआ नौर्थ इस्ट उत्तर पूर्व या इसको special नाम है भारत में है वास्तु शास्तर में इशान इशान्य इशान तो ये इशान दिशा हो गई इशान क्या है उत्तर पूर्व फिर आईए दक्षिन और पूर्व के बीच में इसी तरह 45 डिग्री पे एक लाइन ड्रॉ करनी है तो दक्षिन पूर्व दक्षिन पूर्व को special नाम दिया गया है वास्तु शास्तर में आगने आगने अगनी की दिशा जिस तरह इशान थी इशान्य या इशान इश की दिशा इश है भगवान शिव तो साउथ इस्ट क्या होई आगने अगनी की दिशा अगनी को भी देवता माना गया है वेदों में बहुत रिचाहे हैं अगनी से संबंदी फिर यह दक्षिन और पश्चिम के बीच में इसी तरह 45 डिग्री पे लाइन ड्रॉ करनी है तो यह होगी साउथ वेस्ट दक्षिन पश्चिम साउथ वेस्ट को कहा गया है नेर रित्य निरृत्य की दिशा नेर रित्य की दिशा इसको हम बाद में explain करेंगे और detail में अभी इतना ध्यान रखिए बस नेर रित्य इसको धंग से थोड़ा सा प्रोनाउंस करना है नेर रित्य फिर आईए नौर्थ वेस्ट उत्तर और पश्चिम के बीच में नौर्थ वेस्ट वायव्य इसको special नाम दिया गया है वायव्य वायू की दिशा वायव्य तो अब चार कार्डिनल डारेक्शन होगी मुख्य दिशा है कौन कौन सी है उत्तर पूर्व दक्षिन पश्चिम फिर चार कौनीय दिशा होगी ईशान आगने नररित्य और वायव्य तो इसको हम यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं एक स्कॉाइर प्लोट में एक स्कॉाइर प्लोट में थ्री बाइ थ्री ग्रिड बना दिया हमने नौ पार्ट कर दिये नौ इक्वल पार्ट कर तो इशान, नौर्थ इस्ट, फिर पूर्व, आगने, दक्षन, नेररित, पश्चिम, वायवे, और जो बीच में जगह रह गई उसको कहते हैं ब्रहमस्थान, ब्रहमा जी की जगह, ओके अब इन सभी दिशाओं के, जिस तरह जोतिश में ग्रहे हैं ना, इन सभी दिशाओं क स्वामी ग्रहे भी हैं, और फिर दिखपाल भी है, दिखपाल यानि डिरेक्शनल लॉड, दिशाओं के स्वामी, तो हर एक दिशा का एक स्वामी ग्रहे भी है, और एक दिखपाल भी है, तो वो मैं थोड़ा ब्रीफ में आपको बताता हूँ, इशान दिशा के स्वामी है, महादेव, शिव, ईश भी नाम है उनका तो उनके बहुत सारी नाम है आपको पता है विश्णू, सहसर नाम है इस तरह है भगवान शिव के भी हजार नाम है तो ईश भी कह देते हैं उनको महादेव भी, शिव भी तो यह यहाँ पर ईशान जो है ईश की दिशा है ईश यहां के हुए दिग पाल डारेक्शनल लौड दिग पाल और यहां के ग्रह हैं ब्रस्पती ब्रस्पती या गुरू जो की जोतिश में सबसे शुब ग्रह माने जाते हैं जो तिश में का जाता है बरस्पती जहां भी बैठे हूं या जिस भी भाव को देखते हूं वहां के सवा लाख दोश्यों को दूर कर देते हैं तो ईशान दिशा के स्वामी ग्रह वे बरस्पती और यहां के दिगपाल है शिव इश अब आई ये पूर दिशा सूरह पूर में उद्य होता है तो सूरह यहां के ग्रह हो गई इजी है याद करना सूरह यहां के पूर दिशा के स्वामी ग्रह है और जिस तरह सूरह सोलर सिस्टम के बिल्कुल बीच में है किंग है वो सोलर सिस्टम के सभी ग्रह उनके गुर्द घूम रहे है इसी तरह देव पूर दिशा के दिखपाल हुए इंद्र अब आईए आगने दिशा आगने दिशा जोतिश में जो ग्रह है शुक्र ग्रह आगने दिशा का स्वामी है और अगनी से आगने बना है तो अगनी यहां के दिखपाल हो गए कोई मुश्किल नहीं है याद करना तो अगनी जो है दक्षिन दिशा गर्म है सूरह क्या है पूर से उद्य होता है और दक्षिन से होते हुए पस्ची में छुपता है तो दक्षिन में तुरूआउट दा येर 365 दिन हमें गर्मी मिलती है दक्षिन में तो दक्षिन दिशा में बहुत गर्मी मिलती है और गर्मी शरीर की गर्मी का कारक ग्रह कौन सा है जोतिश में वो है मंगल तो मंगल हो गया दक्षिन दिशा का स्वामी ग्रह ओके और यहां के दिगपाल दिगपाल है यम इस दिशा को यम में भी कहते हैं दक्षिन दिशा को वास्तु में यम में भी कहते हैं यम से बनाए वो यम में तो ये यम की दिशा है, तो यम यहां के हो गए दिगपाल, अब आए नेरित्य, नेरित्य दिशा का स्वामी ग्रह है राहू, जोतिश में राहू, कारक है जहर का, राहू, कारक है पाखंड का, राहू का अंग बंग हुआ पड़ा है, तो उसके हम interpretation यहां पर लगाएंगे जोतिश में ग्रह है, एक राहू, ग्रह माना गया है, तो यह राहू की दिशा हो गई, और नेरित्य की दिशा है यह, नेरित्य, तो नेरित्य इसकी दिगपाल हुई, नेरित्य को पित्रगण भी कहते हैं, तो पित्र या पित्रगण या नेरित्य, इस दिशा की दिगपाल है directional lord ओके फिर आते हैं पश्चिम दिशा पश्चिम दिशा में सूरह छुप जाता है sunrise in the east and sets in the west तो क्या अंधेरा हो जाता है और अंधेरे कार ग्रह कौन से है शनी तो शनी यहां का ग्रह हो गया पश्चिम दिशा का और यहां के दिग पाले है वरुण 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 जो रहसे में संसार का स्वामी है वरुण जो समुद्रों का स्वामी है अब आईए वायवे दिशा वायवे दिशा वायवे दिशा है वायवे दिशा का स्वामी ग्रह है चंद्रमा चंद्रमा जो की बहुत चंचल है रोज अपनी कलाएं बदलता है तो वायवे ओके तो वायू यहां के दिगपाल हो गई वायू यहां के दिगपाल है अब आईए उत्तर दिशा उत्तर दिशा का स्वामी ग्रहा है बुद्ध और उत्तर दिशा के दिगपाल है कुबेर कुबेर जिनकों के धनादी पती कहा गया है जो के यक्ष हैं तो ये आठ दिशाएं मैंने बताई आठ दिशाओं के मैंने स्वामी ग्रह बताए आठ दिशाओं के दिगपाल बताए तो के फिर दो दिशाएं एक उर्ध एक अधो उर्ध कह सकते हैं आप आकाश और अधो यानि पाताल तो ये दो दिशाएं और है आकाश उर्ध दिशाक के जो दिगपाल है वो ब्रह्मा जी कहे गए है और इसके ग्रह जनली निश्चित नहीं है लेकिन आकाश को कि विस्तृत है विशाल है अनंत है तो उसके स्वामी ग्रहा बरस्पती ले सकते हो बरस्पती क्योंकि expansion के extension के कारग रह काई गए गए हैं वृद्धी कारग रह काई गए गए हैं ठीक है और पाताल के स्वामी काई गए हैं वासुकी वासुकी जो की who is king of kobras जो नागों के स्वामी हैं वो पाताल लोक में निवास करते हैं तो वो उनकी दिशा है और अधो दिशा जनरली कोई उसके लिए ग्रह लौट नहीं किया गया लेकिन आप उसके लिए शनी ले सकते हो क्योंकि इट पत्थर रोड़ी इनका कारग शनी है मिटी का कारग उसकी दस्वी राशी शनी की तो वो पृत्वी तत्तो की राशी है ओके शनी के संकोच का कारग है पृत्वी लिमीटिड है आकाश अनन्त है तो ये मैंने आपको दस दिशाएं बताई चार मुखे दिशाएं उत्तर, पूर्व, दक्षिन, पश्चिम फिर चार मैंने कोणिय दिशाएं बताई आपको कौन-कौन सी ईशान, आगने, नेरित्य, और वायवे और फिर एक उर्ददीशा आकाश मतलब अनन्त खुली जगह जो भी है वो आकाश है आकाश है नहीं अबकाश जो भी खाली है जो भी जगह खाली है वो आकाश और पाताल क्या है जमीन के नीचे जस्ट बिलो अवर फीट पैरों के जस्ट नीचे जो है वो सब पाताल तो इस तरह ये दस दिशाएं हैं इनके मैंने आपको स्वामी ग्रह बताए इनका हम आगे यूज करेंगे मैंने फिर दिगपाल बताए आपको ये सबी प्रतीकात्मक हैं ये सबी जो नौग्र है जो आठ दिशाओं को रिपेंट करते हैं फिर दिगपाल हैं ये सबी प्रतीकात्मक हैं सिंबॉलिक हैं ये सब तो ये सबी हमें बताते हैं कौन सी दिशा किस काम के लिए शुब है कौन सी दिशा किन कामों के लिए शुब रहेगी जिस तरह निरिती अशुब प्रकरती की राक्षशी देवी है निरिती अशुब प्रकरती की है राक्षशी है निरिती शब्द बना है निरित से रित का मतलब है जो सही है जो लीगल है जो मोरल है जो ethical है और निरित का मतलब हुआ which is unethical, which is moral, which is anti-social, which is beyond the laws of society which is generally not accepted तो ऐसी चीजें उनको repent करती है निरिती तो ये जगे इसलिए सोने के लिए बढ़िया है पुराने टाइम में राजा लोग यहाँ पर अपना शष्टरगार रखते थे गुला बारूद, हथियार, ओजार, वो सब यहाँ पर रखे जा सकते हैं आज कल मानलो आपके पास लाइसेंसिर इवालवर है, कोई भी हथियार है वो सब रखने के लिए यह दिशा बेस्ट है, उस हथियार का, उस ओजार का कम से कम उपयोग होगा जिसका भी आप कम से कम उपयोग करना चाते हो, वो यहाँ रखना चाहिए यह मतलब है सीधा, यह यह कहा गया है कि जो एंटी शोशल एक्टिविटी है या ऐसी एक्टिविटी जो की जनरली एकसेप्टिड नहीं है मालो एक बुच्चर है, कसाई खाना है, वो यहाँ हो सकता है, शराब बनाना या शराब बेचना, वो यहाँ यह सब काम हो सकता है या कोई होस्पिटल है, उसमें मोर्चुरी है, या उपरेशन थियर्टर है फिर, वो नेरित्ते में होने चाहिए क्योंकि यह जन्रली एकसेप्टिड नहीं है, यह सब एक्टिविटीज, जन सामान ने इनको अच्छा नहीं मानता और इसी तरह फिर हम ग्रहों का एकाद बता देते हैं, आपको सूरह जो है, जिस तरह पूर दिशागस्वामी है सूरह मैंने बताया आपको सन सेंटर में है, सभी ग्रहे, इसके गिर्द घूम रहे है, सभी उपग रहे, इसके गिर्द घूम रहे है तो जिसने भी नमबर वन बनना है, किंग बनना है, पावरफुल बनना है, शाशक वर्गों के लिए उनके लिए ये दिशा बहुत बड़ी है फिर सूरे की दिशा क्योंकि सन इस किंग आफ दा सोलर सिस्टम तो जो लोग सुर्खियों में रहना पसंद करते हैं जिस तरह सारा बोलिवुड में है उनको कहते हैं स्टार स्टार में खास बत क्या होती है कोई भी स्टार कोई भी तारक उसको क्या उसकी डेफिनिशन क्या है जिसके पास अपनी खुद की उर्जा है सूरे के पास अपनी खुद की उर्जा है चंदरमा के पास अपनी उर्जा नहीं है चंदरमा उर्जा कहां से लेता है सूरे से तो जिसके पास उसकी अपनी उर्जा है वो है स्टार तो सन के है स्टार है जिसको अपना यूनीक स्टाइल बनाना है ओके जो लाइम लाइट में रहना चाहता है तो उन सब लोगों के लिए इस्ट दिशा बहुत ही शूब है तो मैंने आपको बताया दिशाएं पता करने के लिए क्या करना है जो भी आपका वास्तु है मतलब एनी प्लॉट एनी बिल्डिंग एनी पीस ओफ लैंड एनी रूम उसके बीच में खड़े होना है ओके दूसरा सूरह की तरफ फेस करना है जब सूरह उद्य हो रहा हूँ और क्या ध्यान लखना है उस दिन जब कि दिन और रात बराबर हैं और वो कब होते हैं दिल्ली में लगबग 21 सितंबर 21 मार्च और 23 सितंबर के आसपस और 2-3 दिन आगे पीछे कोई प्रॉलम नहीं है तो आप ऐसे ले लिजीए 21 मार्च ले लिजीए उससे 3 दिन पहले 3 दिन बाद तक भी कोई समस्या नहीं है 23 सितंबर ले लो उससे 3 दिन पहले 3 दिन बाद भी कोई प्रॉलम नहीं है उन दिनों में एग्जेक्ट इस्ट में सूरह उद्य हो रहा होगा वो दिशा आपको पता चलेगी हाँ ये है असली इस्ट तो दो चीजे हैं जो अलबर्ट आइंस्टाइन ने कही थी स्पेस एंड टाइम स्पेस मैंने कौन सी बताई आपके अपना जो भी भूखनदा उसके बिल्कुल बीच में वो तो होगी स्पेस भार से नहीं देखना आपके जो भी वास्तु है उसके अंदर खड़े होके देखना है बीच में लगबग ये तो होगी स्पेस और फिर दूसरी चीज़ है टाइम टाइम मैंने बताया है लगबग लगबग वो वाले दिन जबके दिन और रात बराबर होते हैं तो वो वाला चूज करना है तो जोतिश में में क्या था दशा टाइम पीरियड और वास्तु में क्या दिशा डारेक्शन्स ये सबसे बड़ा फर्क है तो जोतिश जो है वो बाहर के जो ग्रहे है उनका हम पर प्रभाव क्या है उसकी स्टड़ी है और उसमें मेंली क्या है टाइम पीरियड और वास्तु क्या है वास्तु है जिस जमीन पर हम रह रहे हैं जिस घर पर हम रहे हैं जिस कमरे में हम रहे हैं जिस आफिस में हम काम करते हैं जिस पार्क में हम गूमने जाते हैं उसका हम पर प्रभाव उसकी स्टड़ी वो है वास्तू ये बताईए कि डारेक्शन्स पता करने के लिए कौन सी दो बातें जरूरी है ध्यान में रखनी चाहिए और अभी मैंने कमपस का यूज करना नहीं बताया कमपस का यूज करना बा आज की वास्तू टिप क्या है सोते वक्त आपका सिर उत्तर में कभी ना हो तो उत्तर कैसे देखेंगे उस कमरे के बीच में खड़े होना है जो आपका बेडरूम है तो सोते वक्त आपका सिर उत्तर में कभी ना हो बेस्त क्या है या तो दक्षिन में हो या पूर में हो सोते वक्त आपका सिर दक्षिन में या पूर में होना चाहिए और फिर तीसरे नमबर पे क्या पस्चिम दिशा में हो सकता है और उत्तर में कभी ना हो तो दीमे दीम हम बताएंगे आपको के बेड रूम में केवल ये डारेक्शन नहीं आपका एंट्री है जो घर की वहाँ से बेड रूम मैक्सिम डिस्टेंस पे हो फिर बेड रूम के दरवाजे से आपका बेड मैक्सिम डिस्टेंस पे हो आपका सिर प्रोटेक्ट होना चाहिए, सिर की तरफ कोई भी दरवाजा खिड़की खुली ना हो आप अगर राइटी हो, राइट से काम करते हो तो राइट ज्यादा खुला हो आपका लेफ्ट में कम डिस्टेंस होनी चाहिए, मतलब दीवार नजदीक होनी चाहिए राइट में ज़्यादा दूरी पर हो दीवार, इस तरह फ्रंट आपका ज़्यादा खुला हो पीछे की तरफ, आपके सिर की तरफ सॉलिड दीवार हो तो अभी केवल इतना ध्यान रखिए कि always, whenever you are sleeping, never keep your head towards north Thank you, next video मिलते हैं